नागरिकता संशोधन कानून यानी CAA लागू होने के साथ ही देश के कई हिस्सों में विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया है और इस विरोध में सबसे ज्यादा मुस्लिम समुदाय के लोग शामिल हैं, क्योंकि उनके बीच CAA को लेकर डर सता रहा है। पश्चिम बंगाल में तो विरोध का झंडा खुद मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने थाम लिया है। इसे लेकर तमाम तरह की बातें की जा रही हैं। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि CAA कानून लागू होने से मुसलमान को क्यों डर है, वो भी तब जब केंद्र सरकार बार-बार ये कह रही है कि भारतीय मुसलमानों पर इस कानून का कोई असर नहीं होगा और न ही उनके कानून अधिकार छीने जाएंगे। बारह मार्च को भी केंद्रीय गृह मंत्रालय ने CAA को लेकर एक बयान जारी किया है। मंत्रालय ने कहा कि अठारह करोड़ भारतीय मुसलमानों को किसी भी स्थिति में CAA से डरने की जरूरत नहीं है। वे भारत में रहने वाले हिंदुओं की तरह ही अपने सभी अधिकारों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देश में CAA के साथ साथ NRC पर भी चर्चा तेज हो गई है। देश में कानून बनने के चार साल बाद केंद्र सरकार ने CAA का नोटिफिकेशन जारी किया है। केंद्र के इस नोटिफिकेशन से अब बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के अल्पसंख्यकों को आसानी से भारत की नागरिकता मिल जाएगी। हालांकि CAA लागू होने के बाद अब NRC की चर्चा देश भर में है। हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी का कहना है कि केंद्र जल्द ही NRC और एनपीआर कानून लागू करने जा रही है। ओवैसी के मुताबिक संसद में अमित शाह ने एक बार कहा था कि पहले CAA आएगा, फिर NRC और फिर एनपीआर लाया जाएगा। NRC और एनपीआर में क्या डिफरेंस है, आइए इसके बारे में जानते हैं। पहले हम NRC के बारे में जानते हैं। इसमें भारत में रहने वाले नागरिकों का डेटा रहता है। इसका उद्देश्य हर सामान्य निवासी का डेटाबेस तैयार करना है। इसमें रजिस्ट्रेशन होने के लिए किसी भी दस्तावेज की जरूरत नहीं है। इसमें शामिल लोगों को भारतीय नागरिकता मिले ऐसा जरूरी नहीं है। अब बात करते हैं NRC की, तो इसमें सिर्फ भारतीय नागरिकों का डेटा रहता है। इसका उद्देश्य भारतीय नागरिकों का डेटाबेस तैयार करना है। इसमें रजिस्ट्रेशन होने के लिए किसी भी दस्तावेज की जरूरत नहीं है। इसमें शामिल लोगों को सभी तरह के भारतीय अधिकार मिलेंगे। चलिए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं कि NRC क्या है और एनपीआर से कितना अलग है। राष्ट्रीय नागरिक रजिस्ट्रेशन एक दस्तावेज है जो नागरिकता से जुड़ा हुआ है। इसमें स्थानीय नागरिकों का रिकॉर्ड रखा जाता है। भारत में पहली बार उन्नीस सौ पचपन में नागरिकता से जुड़े कानून में इसका जिक्र किया गया है। आमतौर पे विदेशी सीमा से घिरे हुए राज्यों में NRC दस्तावेज तैयार करने की बात कही गई है, जिसमें अवैध घुसपैठियों की आसानी से पहचान की जा सके। बात एनपीआर की करें तो ये भी एक रजिस्टर है, लेकिन इसमें देश और विदेश के सभी नागरिकों को शामिल किया जाता है। सरकार डेटा मेंटेन रखने के लिए ये तैयार करवाती है। एनपीआर का मुख्य उद्देश्य लोगों की गतिविधियों जानना है, जिससे कोई बड़ी अनहोनी न हो जाए। अब बड़ा सवाल ये आता है कि मुसलमानों को NRC से डर क्यों है। चलिए इसे पॉइंट्स में जानते हैं। पहले पॉइंट, असम का NRC लिस्ट एक बड़ा एग्जाम्पल है। पूर्वोत्तर के राज्य असम देश का एकमात्र जगह है जहां पर NRC रजिस्टर तैयार किया जाता है। असम सरकार के मुताबिक राज्य में NRC तैयार करने में तीन साल का वक्त लगा। इन तीन साल में तीन दशमलव दो नौ करोड़ नागरिकता साबित करने के लिए छह दशमलव पाँच करोड़ दस्तावेज सरकार को भेजे गए हैं। सरकार ने जो फाइनल ड्राफ्ट पेश किया उसके मुताबिक सिर्फ तीन दशमलव एक एक करोड़ लोगों की नागरिकता के पात्र थे। सरकार के मुताबिक करीब 19 लाख लोग अपनी नागरिकता साबित नहीं कर पाए। ये असम के कुल नागरिक का 10 फीसदी है। असम में NRC लिस्ट आने के बाद गैर सरकारी संस्था citizens for peace and justice ने राज्य का दौरा किया। सीजेपी के मुताबिक असम में NRC सूची से बाहर होने वाले लोगों की जो लिस्ट जारी हुई है उसमें उनहत्तर प्रतिशत महिलाएं हैं। वर्ग की बात की जाए तो अधिकांश मुस्लिम ही हैं। ऐसे में देश के मुसलमानों को डर है कि राष्ट्रीय स्तर पर इसे लागू किया जा सकता है तो असम जैसी स्थिति बन सकती है। अब एनपीआर, CAA और NRC की क्रोनोलॉजी जान लीजिए। मुसलमानों को एक बड़ा डर एनपीआर, NRC और CAA की क्रोनोलॉजी को लेकर है। मुसलमानों को डर है कि एनपीआर के नाम होने के बाद अगर वे NRC में अपना नाम रजिस्टर नहीं करा पाए तो उनकी नागरिकता रद्द हो सकती है। देश में अगर NRC लागू होता है तो इसे अमल में लाने की जिम्मेदारी सरकार, अधिकारियों और कर्मचारियों पर ही रहेगी। असम में NRC डेटा फाइनल करने के लिए राज्य सरकार ने साठ हजार कर्मचारी लगाए थे। गैर सरकारी संस्था सीजेपी के मुताबिक असम में ऐसे कई लोग थे जिनके पास नागरिकता के दस्तावेज थे, लेकिन अधिकारियों को अड़ियल रवैया और लापरवाही की वजह से उनका नाम NRC की सूची में शामिल नहीं किया गया। असम के मुताबिक जिन लोगों का दावा सरकार ने खारिज कर दिया है उन्हें ट्रिब्यूनल और हाई कोर्ट जाना पड़ेगा। जानकारों का कहना है कि यह एक मुश्किल प्रक्रिया है। पूरे भारत में अगर यह लागू हो सकता है तो कोर्ट पर मुकदमों का बोझ बढ़ेगा और लोगों को नागरिकता साबित करने में सालों का वक्त लग सकता है। NRC से जुड़े ये दो मुद्दे भी परेशान करने वाले हैं। जैसे केंद्र सरकार खुलकर यह नहीं कह रही है कि वो राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर तैयार करेगी या नहीं। अगर तैयार करती है तो इसका स्वरूप क्या रहने वाला है। दूसरा पॉइंट यह आता है कि क्या असम की तरह केंद्र का भी कट ऑफ डेट 1970 ही रहेगा, क्योंकि अधिकांश लोगों की शिकायत है कि उनके पास इतना पुराना डॉक्यूमेंट्स नहीं है। इन सभी बातों पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।